अचके इज़ ट्याइट्सिक स्चान्पत ग्रू मंत्रला के कमिटी रूम में मेरे साथ प्रस्थित स्रीमान मानिक शाह जिए मुख्यमंत्री ट्लिपूरा इसकी विप्लवदेव जी, पुर्वा मुख्य मंत्री ट्रिपुरा, तिप्रा मोथा के स्थापक अध्यक्स, प्रद्युन जी, विपक्स के नेता अनिमेज जी, ट्रिपुरा से आई हुए मंत्री गण, और संगठन के सभी अधादीकारी गण, विधायत, चेर्मेंड टीटी एडीसी और गुरु मंत्रा लेके सभी ओफिसर्स, आज त्रिपुरा के इतियास के लिए एक इतियासिक दिन है, आज इस समझोते से हमने इतियास का सन्मान किया है, गलतियों को सुधारा है, और आज की वास्तविक्ता को भी स्विकार कर, तीनों चीजों का समझेश्य करकर, हमने भविश्य की और दिखने का काम किया है, इतियास जो है उसको कोई बदल नहीं सकता है, उसमें जो गलतियां हुई है, इसको सीख कर, आज की वास्तिविक्ताओं को नजर में रख कर, हम आगे जरूर बढ़ सकते हैं, और मुझे आनन्द है कि तिप्रा मूथा ने सभी ट्राइबल पार्टियों ने और सभी और इसके लिए बहुत कंस्ट्रक्टिव रोल लिया है, और भार्ति जन्ता पार्टि की तिर्पूरा सरकार ने भी शुरू से इसके लिए प्रयास किया, कुई प्लोजी उपस्तित है, मानिक साहजी यहां उपस्तित है, मानिक साजी ने भी बड़े इंट्रेस्ट से बारिक्यों में इसको स्टड़ी करकर अन्जाम तक पहुचाने में बड़ी अच्छी भूमिकार अदाकी है मुझे विश्वास है कि मोदी जी जो विक्सित भारत का स्वपन लेकर चले हैं वो स्वपन में त्रिपुरा भी अपने योगदान के लिए भी कटिब्ध होगा और अपने हिस्से के लिए भी कटिब्ध होगा जब विक्सित भारत बनेगा उसक्त त्रिपुडा भी विक्सित त्रिपुडा के रूप में आगे पर सौत्मों के साथ आगे बनेगा प्रद्यान मंत्री जी के नेत्रूतों में गुरू मंत्राले ने उग्रवाद मुक्त, हिंसा मुक्त और विवाद मुक्त नौर्थिष्ट की कलपना को साकार करने का प्रयास किया है। हमने देर सारे संगठनों से बात की सरेंडर्स भी बहुत हुए। करिब करिब दस अजार लोग हतिया छोड़कर मेंस्ट्रीम में आये हैं। और इसी के कारण आज नौर्थिष्ट में विकास का एक माहोल बना है। भुर्यां का समझोता हो या सिमाओ का समझोता हो। शुरुआ तो इसकी त्रिपुरा सही हुए थी। और ये टम में अब क्योंकि हम चुनाओं में जारें अन्तिम समझोता भी त्रिपुरा का हो रहा है। 2019 में NLFT SD के साथ समझोता हुआ था। 20 में प्रू समझोता हुआ। 20 में बोलो समझोता हुआ। 21 में कारवी समझोता हुआ। 22 में आदिवासी समझोता हुआ। 22 में असाम मिगलय अंतर अज्ये सीमा का समझोता हुआ। 2023 में असम अरुणाचर अंतर रजे सीमा का समझोता हुआ, 2023 में दिमासा सांति समझोता हुआ, 2023 में UNLF का समझोता हुआ, और 2023 में ही उल्फा का समझोता हुआ, और अब यह समझोता हो रहा है. खुल मिलाकर 11 अलग अलग प्रकार के सिमावों से जुड़े हुए, अपनी पहचान से जुड़े हुए, अपनी संस्कूती और भासा के लिकर संगर्ज करने वाले, सभी के साथ सामनजस्य पुर्वत बात करकर हमने संगर्ज को समाप करने की दिशा में काम किया है, मुझे बह प्रदुद्य देव जी को बहुत बहुत धन्यवात करना चाहता हूँ, भारत का इतियास है, जब विभाजन की विपीसी का पुरा देश जील रहा था, तब बांगला देश के सभी हिंदू परिवारों को सरण देने का काम आपके दादा ने किया था, महत्मा गांधी की करसी बात होगी कि मदभेद भी होए, इतना विश्वास्ति लाना चाहता हूँ, कि आपके अधिकारों के लिए आपको कभी अप्शंघर्स नहीं करना पड़ेगा, भारत सरकार दो कदम आगे उपकर, सभी के अधिकारों की रक्सा करें, अधिकार की रक्सा हो, इस प्रकार का तंत्र विक्सित करेंगी, मैं फिर से सभे स्टेक होल्डर्स का बहुत-बहुत धन्यवाद करता हूँ, मैं एक बात जरूर कहना चाहूँगा, हमारे संदिक पात्रा जीने भी बहुत बारिकी से और पोलिटिकल कारणों से मैं बड़ा व्यस्त चला था, फिर भी मेरा समय खिंच कर छिनकर इसको अंजाम तक पहुचा है, तो पात्रा साब का भी मैं दन्यवाद करता हूँ, और आइबी की और से हमारे जो नेगोसिटर है, जो दिनों ने समझेत्य को मूर्त रूप दिया है, इस सभी को दन्यवाद करकर मेरी बात की समापती करता हूँ, सभी को ब करता हुचा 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 हुचा